भारत का Digital Personal Data Protection Bill 2023 फाइनली पास हो चुका है, काफी लंबे समय से इस कानून का देशवासियों को इंतजार था, सरकार भी से बहुत लंबे समय से पास करना चाहती थी और कई पेचीदियों के बाद फाइनली ये बिल पास हो चुका है, लेकिन इसमें क्या बाते कही गई है, क्य होती अच्छे वीडियो लेकर आते हैं, do check them out, अगर आप मेरे lectures, courses और special classes के updates प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप मेरे telegram चैनल से यहाँ पर जुड़ सकते हैं, इसके साथ ही अगर आप एक UPSC aspirant हैं, तो देश का सबसे affordable UPSC course उडान batch आप लोगों के लिए Pathfinder की team लेकर आई है, इस course में हमने अभी 15 अगस्त के उपलक्ष में और 20% discount कर दिया है, so now you can avail this batch for just 8,420 रूपीज, याद रखें ये Independence Day sale तक ही इसका price रहने वाला है, इस course में आपको 900 गंटे प्लस की live classes, mains, prelims की test series और toppers की guidance भी मिल जाएंगी, अब यहाँ पर आपको जो teachers पढ़ाने वाले ह हैं, तो आपको उनकी teaching quality देखनी है, किस तरह से हो पढ़ाते हैं, तो आप हमारे lectures देख सकते हैं, all of these teachers are the same teachers who are teaching you on the channel, वही teacher आपको course में, live classes में पढ़ाने वाले हैं, बहुत जगह ऐसा होता है कि यहाँ पर कोई और पढ़ाता है, YouTube में वहाँ कोई और पढ़ाता है, यहाँ पर ऐसा नहीं है, Unacademy की तरफ से जो previous year के selections हैं, उनके भी interviews और उनकी details आप देख सकते हैं, हमारी website पर और हमारे channels पर, हमने तीन, चार नए optional भी launch कर दिये हैं, so history, anthropology, geography and PSIR के optionals को आप अवेल कर सकते हैं, यह भी देश का सबसे affordable optional course है, only for 8,420, optional carnival चल रहा है, अभी independence day sale के त अगर उडान और optional दोनों को joint, यानि की combo batch को अवेल करते हैं, तो आप इसे 14,000 रुपीज में अवेल कर सकते हैं, और अगर आप basic से तयारी start करना चाते हैं, तो हमारा NCRT batch join कर लीजे, अब बात करते हैं इस नए कानून की, तो पिछले 6 साल से भारत सरकार किसी ना किसी तरह से एक digital data protection bill लाने की कोशिश कर रही है, लेकिन हर बार ये controversy में फस जाता है, actually सरकार ने खुद इस कानून को draft करके कई बार withdraw किया, क्योंकि जब भी जनता में इसका draft पेश किया गया, तो लोगों ने इस पर काफी आपती उठाई, तो एक बार सरकार ने खुद इसे withdraw कर लिय नेक्स टाइम इसके उपर जब public information या consultation मांगी गई, तो जनता ने इस पर क्या feedback दिया है, आम लोगों का क्या feedback है, वो कभी public नहीं किया गया, इसको लेकर भी बहुत controversy हुई थी, ये public इसके submissions नहीं किये गए, generally कोई भी बिल पर चर्चा होती है, तो उसके अंदर अगर जनता कि द्वारा सुझाय गए changes है, उनको public कर दिया जाता है, finally 2023 में इस bill को table किया गया, ये इसका चौथा अवतार है, four times it was rejected, four times it has been accepted in the parliament, वयानी यहां लोग सभा में इस पर voting होती है, राजे सभा में भी voting होती है, और finally इसे pass कर दिया गया है, तो इस कानून का पूरा नाम है digital personal data data protection bill, अब इसके नाम को ही आप अलग-अलग हिस्सों में विभाजत करेंगे, तो देखेंगे digital, यानि कि कोई भी जानकारी computer के अंदर उसको समाहित करी जाती है, store करा जा रहा है, तो वो digital हो जाएगी, या servers पे कहीं भी रखा जा रहा है, second personal data, तो personal data में आपकी photograph, phone number, address, iris scan, fingerprints, ये सब कुछ personal data में आते हैं, कोई भी ऐसा data जो आपको किसी व्यक्ति को जोडने में या identify करने में मदद करें, that could be a personal data, for example, आपका अधार नंबर आपका एक personal data है, उससे किसी भी व्यक्ति को देश में identify किया जा सकता है, तो इस data को protect कैसे करना है, ये data गलत हातों में ना ज इसके लिए एक network या framework तयार करना, तो एक ऐसा धाचा तयार करना, जो data के protection में मदद करें, तो देखे personal data मैं आपको बता दिया क्या होता है, अब processing क्या है, processing का मतलब है, जैसे साधारण सा आपको एक example देता हूँ, अगर आप किसी building में या कहीं बड़े offices में enter करते हैं, तो आपका नाम और number note किया जाता है, guard के द्वारा या जो भी security वाले होते हैं, उनके द्वारा, वो भी एक प्रकार का data collection है, उस data का processing कैसे हो रहा है, क्या आप उसको register में enter कर रहे हैं, या आपने कहीं अपना digitally phone number enter किया है, computer system में डाला गया है, तो ये एक प्रकार का process है, जो उस data इस कानून के तहत आएगा, कोई भी ऐसा data जो आपने online collect किया है, जैसे कि मान लीजे, facebook, एक website का नाम ले लेते हैं, चलो meta company है, वो आपसे login के समय, अगर आपका phone number मांग रही है, तो वो एक online data collection है, second, आपका phone number किसी building में entry के समय note किया जा रहा है, register में, जिसको बाद में, कह देशों के servers पर भी अगर आपका data डाला जा रहा है, तो वो भी इसके दाएरे में आएगा, मान लीजे, meta company का ये example ले लो again, facebook, instagram, इन दोनों की parent company है, तो इसमें जब आप अपना phone number डालते हैं, login के लिए, तो वो आपका data store हो रहा है, बाहर के देश के servers में, not India, बलकि किसी औ और country के website या servers पर भी वो store हो रहा है, तो ये वाला data भी इस कानून के तहत आएगा, कानून का अगला important aspect है, consent, यानि की सहमती का, अब आप अकसर ये देखते होंगे, कि किसी website या app पर अगर आपने एक नया ID generate किया है, sign up किया है, तो वहाँ पर आपसे terms and conditions का page आता है, जिस प पर्यारी करती है, तो जितनी भी बड़ी अच्छी companies हैं, वो अल्रेड़ी ये चीज़ फॉलो कर रही है, लेकिन अब छोटी से छोटी company को भी ये consent लेना होगा, कि आपका number या आपका data या आपका कोई भी personal हमने अगर कोई insight ली है, तो उसका हम क्या इस्तमाल करने वाले हैं और भविश्य में अगर आप चाहो तो उसके लिए मना भी कर सकते हो, मानलो कि आपका मन करा कि 10 साल से मैंने instagram इस्तमाल कर लिया है, अब मुझे इस्तमाल नहीं करना, तो आप जाकर उस company को कह सकते हो कि please मेरे जितने भी पुराने photos हैं, आप उसे हटा दीजे, delete कर दीजे, मै आज के बाद इस website को या app को इस्तमाल नहीं करना चाहता, कुछ specific conditions है जहाँ पर consent की छूट दी गई है, यानि कि इन cases में किसी को कोई permission लेनी के आवशकता नहीं है, सबसे important सरकारी काम हो के लिए है, तो अगर सरकार कोई services दे रही है, तो उसके लिए सरकार को कोई consent लेनी की अगर आगे चल कर अपना data कहीं voluntarily provide किया है, तो उसके case में consent मान ली जाएगी कि आप दे रहे हैं, medical emergency के cases में consent क्या उशकता नहीं होगी, और employment में कहीं बेरोजगारी का कोई database बन रहा है, उसमें आपने अपना number दिया है, तो फिर वहाँ consent नहीं मांगी जाएगी कि कोई company आप principle, उसके कुछ अधिकार हैं, उसके rights and duties हैं, तो data principle क्या है समझ जाना, data principle है आप और मैं, हम जैसे आम लोग जो अपना data किसी website को देते हैं, तो जो भी विक्ती data principle है, उसके पास क्या अधिकार है, number one, आपकी data का क्या इस्तमाल हो रहा है, कैसे process किया जा रहा है, इसकी जानका review के बाद क्या होगा, तो इसके लिए आप एक nominee कर सकते हैं किसी को, चौता है, grievance, redressal, यानि अगर कोई समस्या है, तो हर website को, हर company को, आपकी समस्याओं को solve करने का एक process, adopt करना पड़ेगा, तो ये चीजें, आपको as a data principle allowed है, फिर data principles की खुद की भी कुद जिम्मेदारिया ह तो हमारी जिम्मेदारी क्या है, कि कोई भी फर्जी complaint नहीं करनी है, false particulars या गलत data नहीं डालना है, कहीं पर किसी और को impersonate नहीं करना है, आप अपनी जगे अपने भाई, बहन, मम्मी, बापा का data डाल कर किसी website में login नहीं कर सकते, वो impersonation का case बन जाएगा, अगर इस तरह की violations ह होती है, तो आप पर भी 10,000 रुपे का जुर्माना लग सकता है, फिर देखें इसके अंदर data fiduciaries की भी कुछ जिम्मेदारी है, अब ये data fiduciary कौन है, तो वो entity जो data collect कर रही है, उसे कहा जाता है data fiduciary, तो उस entity को हम क्या कहेंगे, data fiduciary, और उसे ये जिम्मेदारी निभानी ह होगी कि आपका data सबसे पहले सुरक्षित रहे, safe रहे, उसमें hackers सेंध ना लगा लें, तो आपको reasonable effort करने होंगे, यानि कि अच्छी जगे server रखो, उसका अच्छा encryption होना चाहिए data का, आपकी website में two factor authentication होना चाहिए, कि बिना password के कोई login ना कर सके, OTP के बिना कोई login ना कर सके, तो ये सारे efforts, reasonable efforts माने जाते हैं, जिससे कि आपकी data secure रहे, reasonable security safeguards होने चाहिए, inform the data protection board of India and affected persons in event of a breach, अब ये board कौन सा है, आगे बताऊंगा, एक नया board बन रहा है, जिसका नाम होगा data protection board of India, very important, DPBI, इस board को आपको तुरंत बताना होगा, अगर आपका data leak हो जाता है, तो आपक ग्रहकों का data है, आपके जो principle है, data principle, उनका data अगर leak हो गया, you have to inform the government, next, अगर कोई कहे, तो आपको personal data हटाना पड़ेगा, जैसे कि मान लीजे, आपने किसी purpose से अपना data share किया था, किसी के साथ, let's say, एक matrimonial website के साथ अपने सारा data अपना share किया, अब आपको लड़की मिल कि ये सारा data हटा दिया जाए, लेकिन data हटाने के इस clause में सरकारी एजंसियों को exemption दिया गया है, सरकारी एजंसियों के लिए ये बाध्यकारी नहीं है कि वो आपका data हटा दें, मान लीजे आपने किसी सरकारी website पे 5 साल पहले registration किया था, तो अब आप उसे नहीं कह सकते कि मेर data हटा दो, वो चाहें तो रख सकते हैं, तो government agencies के लिए ये data principle को अधिकार नहीं दिया गया है, कि वो उनसे data हटवा दें, अगला clause data के भारत देश से बाहर जाने के संबंदित है, अगर कोई company विदेश्चा operate कर रही है और उसका server भी भाहर ही है, जैसे कि कोई छूटी company हो सक बिकते हैं, और उसके 2-4,000 भारत में गरहा कें, तो उन्हें अपना data center भारत में खोलने की क्या आवशकता है, वो अपना server अपने गरह देश में रखेंगे, अपने office में रखेंगे, तो क्या ऐसी कोई company भारत में customer का data इखटा कर सकती है, हाँ, कर सकती है, लीगल है, आप data बाहर के देश में भी store कर सकते हैं, लेकिन भारत सरकार अगर चाहे, तो कुछ देशों को restrict कर सकती है, तो मान के चलो कि पाकिस्तान तो restrict हो गई होगा, ठीक है, तो भारत सरकार क्या कहेगी, ये board बनते ही सबसे पहले, data protection board क्या करेगा, एक advisory चारी करेगा, कि भारत में operate करने वाली company और जो data अपना बहर भेज रही है, वो कभी भी पाकिस्तान के servers पे भारत का data store नहीं करेगी, क्योंकि ये हमारे लिए नुकसान दाया को सकता है, पाकिस्तान की सरकारी agency उसको check कर सकती है, या फिर उस data को सेंद लगा कर वो इस्तमाल कर सकते हैं, गलत इस्तमाल जा सक है, तो किसी भी देश को इस non-compliance वाली list में डाल सकती है, कि आप इन देशों में अपना data नहीं रखोगे, तो अभी तक ऐसा कुछ बताया नहीं है, कि कौन से देश के अंदर data नहीं रहेगा, पर मान के चलो पाकिस्तान तो इस list में हो गई होगा, अब आते हैं bureaucratic measures पर, तो पानून के तहट, जो rules and regulations से उन्हें follow कर रही हैं, नहीं, अगर नहीं कर रही तो उन पर penalty लगाओ, data fiduciaries को ये कहा जाए कि सही तरीके से data breach को handle करें, finally अगर किसी को complain है, तो वो इस board को complain करेगा, मान लीजे आपका data erase नहीं कर रही कोई company, तो आप इने जाकर complain कर सकते हैं, तो आप notice करोगे कि इनके पास भी quasi judicial powers हैं, जैसे कि हमारे NHRC के पास हैं, या फिर schedule cast and schedule tribe commissions के पास में हैं, इस तरह के अधिकार इनको मिल जाते हैं, finally they can recommend blocking access to intermediaries that repeatedly breach the bills provision, किसी भी company को block किया जा सकता है, अगर वो कानून follow नहीं कर रही, इसके board के अंदर सदस्य होंगे, वो 2 साल के appoint होंगे, और उनको reappoint भी किया जा सकता है, बहुत लंबा कारेकाल नहीं है, 2 साल का कारेकाल है, central government जल्दी बता देगी कि बोर्ड के अंदर कितने सदस्य होंगे, और कैसे select होंगे, अभी number नहीं बताया गया है, इस कानून के अनुसार, वो सरकार केंद सरकार तै कर सकती है, अगर इस board के decision के खिलाफ आपको appeal करनी है, तो वो होगी, TDSAT में, Telecom Dispute Settlement and Appellate Tribunal, इसके अंदर आप जा सकते हैं, वहाँ पिससे भी संतुष नहीं है, तो फिर court वगेरा तो ही, courts में भी आप जा सकते हैं, बट फिलाल bureaucratically आप यहां तक जा सकते हैं, Penalties, तो देखें, यहां पर बहुत भारी penalties का प्रावधान रखा गया है, अगर कोई company offenses लगातार करती रहती है, तो 200 करोड तक का जुर्माना उस पर लगेगा, for non-fulfillment of obligations for children, 200 करोड का जुर्माना है, for failure to take security measures to prevent data breach, तो अगर आपने security measures सही से नहीं अपना है, तो 200 करोड का इसमें एक बात है कि exemption दिये गए, exemption किसे मिल रहा है, government authorities को mainly यहां पर exemption मिल रहा है, तो यह कानून कहता है कि central government will have the right to exempt any instrumentality of the state, यह काफी interesting sentence है, यानि कि राज्य का कोई भी agency, any instrument of the state, जिसके माध्यम से सरकार काम करती है, तो यह कोई भी संस्था हो सकती है, सरकारी संस्था, को पुलिस हो सकती है, administration हो सकता है, कोई PSE हो सकता है, किसी भी सरकारी या ऐसी संस्था, जो सरकार के माध्यम के लिए, या सरकार के लिए काम करती है, उसको exemptions दिये जा सकते हैं, क्यूंकि national security का जहां मुद्दा है, वहां सरकार consent नहीं मांगेगी आपसे, कि भया, आपकी data की ज मतलब मान लो किसी जिले में दंगा फसाद है, तो वहां पर भी सरकार notice कर सकती है, या Facebook को कह सकती है, कि आप इसका data हमें दो, ये लोग हैं, ये शायद दंगे में involved थे, इनका data हमें चाहिए, location data चाहिए, phone companies से, तो ये सारा data बिना आपकी permission के सरकार के दोरा लिया जा सकता है Now for example, your mobile location is also a very important data, ठीक है, तो अभी तक क्या था कि mobile companies के माध्यम से ये data सरकार को मिल जाता था, लेकिन कई बार उन्हें कोर्ट में भी जाना पड़ता है, तो अभी ये प्रावधान रखा गया है, कि अगर public order maintain करना है, तो इस तरह का data लिया जा सकता है, राश्ट्रिय सुरक का मामला है, उसके साथ ही इन्होंने public order डाला है, तो इसका मतलब जो local जिसे दंगा फसाद वगेरा होते हैं, तो उस cases के अंदर भी ये clause exempted रहेंगे, exemptions के मामले में भारत सरकार और जो IT Minister है हमारे अश्वीनी वहिशनव जी, उन्होंने mainly यही point आगे रखाया है, कि जब भी कोई आपदा आती है, if there is any disaster, उस समय फिर हम consent थोड़े ना लेंगे लोगों का कि आपका data इस्तमाल करें या नहीं करें, for example मानलो की कोई भूकम पा गया और कई लोग बिल्डिंगों के नीचे दबे हुए है, अब ऐसे में mobile tower के data से पता चल जाता है, मानलो आपके घरवालो के नीचे दबे हुए हैं, तो of course आपका data निकाल लेगी सरकार उससे triangulate करके वो वहाँ तक पहुँच जाएंगे, तो इस तरह के natural disasters के अंदर data exemptions देने जरूरी है, to seek consent for processing their data, or have to act quickly to ensure their safety, of course safety जादा important हो जाती है उस समय, तो तब consent वगेरा माइने यहाँ पर नहीं रखेगी, साथ ही अगर कोई criminal investigation चल रही है, तो उसके अंदर भी police को यह exemption रहेगा, कि वो data ले सकती है, मतलब police को कोई company मना नहीं कर सकती के नहीं, उस फलाना आदमी का हम data आपको नहीं देंगे, क्योंकि अभी उससे consent लेनी पड़ेगी, अगर police की जाँच है, तो वहाँ पर data exemption रहेग हैं, तो उस data को आप हटवा नहीं सकते, वो data वहाँ पर बना रहेगा, और ये भारत सरकार और उसके agency साथ में कुछ जो bodies हैं, जो research का काम करती है, उनके लिए भी ये कानून लागू होगा, तो उनको भी एक तरह से छोटा, थोड़ा सा exemption मिल गया है इसके अंदर, फिर इस bill की जरुद क्या थी, तो ये बहुत important aspect है, बिल की जरुद इसलिए थी क्योंकि भारत जैसे जैसे digitization की तरफ अपने कदम बढ़ा रहा है, बहुत सारी services आज digitized हैं, इंडिया के अंदर mobile penetration levels काफी high हो चुके हैं, लगबग सभी लोग आज mobile इस्तमाल करते हैं, तो ऐसे में digital data breach काफी तेजी से बढ़ रही है, 2023 में in fact सरकार के खुद के portal को hack कर लिया गया था, जब COVID का portal hack हो गया था, तो जो लोग vaccinated हैं, कौन कितना vaccine ले चुका है, कौन सा vaccine ले चुका है, वो सारा data काफी बाहर आ गया था, तो इस तरह की data breaches नहीं होने चाहिए, तो ये तो सरकारी data की बात कर रहे हैं, हाला कि वो एक दूसरी third party के through गया था, बट still, और भी कई सारी websites है, जिनके data बार बार समय समय पर बाहर आते रहते हैं, 2023 जुलाई का मामला है, कि SBI के 12,000 लोगों के employees के confidential records बाहर आ गये थे, और वो भी telegram पर available थे, आप पैसे दे के उसे खरीच सकते हो, तो ये भी एक बहुत बड़ा data breach है, तो ऐसे में सरकार उस agency के खिलाफ कारवाई कर सकती है, उन पर fine लगा सकती है, जहां से ये data breaches हो रही है, तो बहुत सारी websites हैं, जिनके data leak हुए है, the best of the best companies, they have had data leaks, even Facebook has had a data leak, Twitter की हो चुकी है data leak, तो बड़ी बड़ी जो companies हैं, उनके साथ भी हो चुका है, अब इसमें concerns क्या है, इस पूरे कानून को लेकर कई लोगोंने कुछ concerns जता है, number one, जो सरकार को इतने सारे exemption दिये गए हैं, कि आप कुछ भी data रख सकते हो, राश्ट्रे सुरक्षा के नाम पे सरकार कोई भी data ले सकती है, कोई consent की ज़रूत नहीं है, तो ये कह इसी भी agency को ये कह सकते हैं, कि हमारा सारा online data पर erase कर दीजे, it would be something like कि आप कभी उस website पे थे ही नहीं, इस तरह से आपका सारा data वहां से wipe out कर दिया जाए, भारत के बाहर data store करने को लेकर अभी भी कई concerns हैं, क्योंकि technically आप किसी भी देश में data store कर सकते हो, जब तक सरकार मना ना करें, कि इस देश में ना store करो, so it could be anywhere, और उस तीसरे देश में क्या हालत है digital security की या फिर data security के वो हमें नहीं पता, तो इसी लिए ये वाला जो मामला है थोड़ा कमजोर रह गया, यहां पर सरकार को इसमें शायद थोड़ा सा और proactive होना चाहिए था, कि personal data हमारा भारत के बा आप चाहो तो RTI के माद्यम से किसी का भी आप salary, data या properties वगेरा की list आप निकलवा सकते हो, correct, लेकिन यहां पर एक exemption आजाएगा कि अगर personal जानकारी है तो वो बाहर नहीं आएगी, information which relates to personal information that cannot be given out in RTI, तो इसके अंदर RTI में भी एक छोटा सा amendment होगा, so RTI अभी as of right now personal information भी दे personal information को यहां पर रोका जा सकता है, तो माना जा रहा है कि जो brushed अधिकारी है, उनके लिए थोड़ा सा एक बचाव आ गया या उनके लिए एक बचाव की चादर यहां पर ओड ली गई है, कि उनका personal data जादा बाहर ना आए, surprisingly इस कानून में एक और बहुत बढ़ी कमी है, यह IT Act के प्रावधान को कमजोर बना देता है, जो हमारा IT Act है, उसका section 43A यह कहता है कि मान लीजे किसी company का data leak हो गया, तो आप as a data principle उस पर case कर सकते हैं और उससे पैसे मांग सकते हैं, और आपको damages award किये जाएंगे, यानि कि आपको जुर्माना देना पड़ेगा उस company को, लेकिन य यहां clause 44.2 इस bill का, यह 43A के clause को exempt कर देता है, यानि कि अब अगर data breach में आपका data बहर गया, तो आप company पर case करके उनसे पैसा नहीं ले सकते हैं, आपको कोई वैसी relief नहीं मिलेगी, तो यह थे इस कानून के कुछ major pros and cons, इसके बारे में major चर्चा हैं, आपको यह वीडियो कैसा लगा, comment में जरूर बताइएगा, telegram channel से आप जुड़ सकते हैं, समुद्र मन्थन हमारा test है, जो हर week होता है, perspective series से आप देखकर काफी जानकारियां ले सकते हैं, do join our social media handles, thank you so much, have a great day.